हेलो जी, कैसे हैं आप लोग? गुड इवनिंग। एक बार फिर से welcome है आपका Teach Me Cloud के यूट्यूब चैनल पे। और आज जो बेसिकली हम बात करने वाले हैं AWS solution architect associate video content series की एक और वीडियो के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम आपको डिस्क्राइब करेंगे कि हमारे पास जो AWS Storage Gateway है ये कैसे टास्क परफॉर्म करता है। गाइस, अगर हम लास्ट वीडियो की बात करें तो लास्ट वीडियो में हमने आपको डिस्क्राइब किया था अबाउट एस थ्री बकेट, उसके बाद हमने आपको डिस्क्राइब किया था एस थ्री ग्लेशियर का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। आज हम बात करने वाले हैं Storage Gateway के बारे में, जिसमें हम देखेंगे इसका थ्योरेटिकल पार्ट और इसका प्रैक्टिकल एक इम्प्लीमेंट करके देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिकल। बट उसके पहले अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वीडियो को या पहली बार चैनल पे विजिट किए हैं तो आप Teach Me Cloud के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि Teach Me Cloud एक सिंगल यूट्यूब चैनल है जो आपको मल्टीपल टेक्नोलॉजीज की वीडियो प्रोवाइड करता है, वो भी हंड्रेड परसेंट लाइव प्रैक्टिकल के साथ, नो एडिटिंग, कोई भी इसमें एडिटिंग नहीं है, कोई भी स्किप नहीं है स्टेप। अगर आप पूरी वीडियो को प्रॉपर तरीके से देखते हैं, एंड तक देखते हैं और सेम स्टेप फॉलो करते हैं किसी भी प्रैक्टिकल को इंप्लीमेंट करने के लिए, I am not talking about इस पर्टिकुलर वीडियो की बात नहीं कर रहे हैं, जितनी भी वीडियो आपको Teach Me Cloud के पोर्टल पे मिलेगी, Teach Me Cloud के यूट्यूब चैनल पे मिलेगी, वो सभी वीडियो आपको एंड तक मीन्स आपके फाइनल रिजल्ट तक ले जाएगी। तो चलिए बात करते हैं पहले प्री रिक्विजिट की, मीन्स बेसिक रिक्वायरमेंट। हमने प्लान तो कर लिया है अपना Storage Gateway कॉन्फ़िगर करने का, but you should know about कि प्री रिक्विजिट क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्योंकि जो Storage Gateway है बेसिकली इसकी हेल्प से, इस पर्टिकुलर सर्विस की हेल्प से हम अपने ऑन प्रमाइसेस के रखे हुए डेटा सेंटर या ऑन प्रमाइसेस में जो आपने सैन या नैस कॉन्फ़िगर कर रखा है, उस सैन या नैस से कम्युनिकेट कराते हैं AWS की सर्विसेज के साथ। तो प्रैक्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, सर्विस बहुत इंपॉर्टेंट है आपके जॉब से रिलेटेड, इंटरव्यू से रिलेटेड, या हम बात करें सर्टिफिकेशन से रिलेटेड, तो Storage Gateway कहीं ना कहीं एक प्राइम रोल प्ले करता है हमारे सोल्यूशन आर्किटेक्ट एसोसिएट के सीरीज में। तो चलिए फटाफट हम देख लेते हैं, इसका एक डायग्राम के थ्रू चेक कर लेते हैं कि इसका जो टास्क है वो कैसे होता है, और साथ ही साथ बात कर लेते हैं कि कौन कौन सी डिवाइस आपको लगाने पड़ेंगे, कौन कौन सी सर्विस आपको AWS पोर्टल में परचेज करनी पड़ेगी, और इनके बीच में जो कम्युनिकेशन होगा ऑन प्रमाइसेस टू क्लाउड। एक हाइब्रिड इन्वायरमेंट हम प्लान कर रहे हैं बनाने का, जिसमें AWS की सर्विस ऑन प्रमाइसेस से कम्युनिकेट करेगी, ऑन प्रमाइसेस का रखा हुआ डेटा सेंटर, ऑन प्रमाइसेस का रखा हुआ सैन हमारे AWS की सर्विसेज के साथ कोऑर्डिनेट करने वाला है। तो एक छोटा सा एग्जांपल देख लेते हैं। ये अपने पास AWS का पोर्टल हो गया, ये अपने पास लोकल ऑफिस या बोल सकते हो कि ये अपना जो है ऑन प्रमाइसेस का सेटअप है जो हमारा ऑन प्रमाइसेस हमारे इंजीनियर्स इस्तेमाल कर रहे हैं। तो एक छोटा सा एग्जांपल, फॉर एग्जांपल आपने अपने लोकल इन्वायरमेंट में एक सैन स्टैब्लिश कर रखा है, एक SAN storage area network establish कर रखा है, जिस सैन की कैपेसिटी जो है हंड्रेड टीबी के आसपास है, ठीक है ना। ये आपका हंड्रेड टीबी का एक सैन आपने स्टैब्लिश किया है लोकल ऑर्गेनाइजेशन में, लोकल ऑफिस में।
और अब इस 100 टीबी के स्पेस में से, इस फाइल सर्वर में से जो ऑन प्रीमाइसेस में कॉन्फ़िगर किया गया है, इस एफ टी, इस सैन से हम स्पेस को डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं AWS की सर्विसेज के साथ, ठीक है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे AWS portal के ऊपर परचेज कर लेना है Storage Gateway, ठीक है, जो कि हमारे स्टोरेज का पार्ट है। यहाँ पे हम क्या परचेज कर लेंगे, Storage Gateway परचेज कर लेंगे या Storage Gateway क्रिएट कर लेंगे और उस Storage Gateway को हम कनेक्ट कराने का काम करेंगे किससे, ऑन प्रीमाइसेस में रखे हुए सैन को। तो गाइस थोड़ा बहुत अंदाजा लग गया होगा कि इस पर्टिकुलर टास्क में, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम क्या सीखने वाले हैं। मीन्स हम एक तरीके का हाइब्रिड इन्वायरमेंट तैयार करने वाले हैं जिसमें हम अपने ऑन प्रीमाइसेस के रिसोर्स, स्पेशली डेटा सेंटर, हम यहाँ पे कंप्यूटर की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पे नेटवर्क या अदर सर्विसेज की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पे स्पेस डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं, मीन्स डेटा सेंटर की बात कर रहे हैं या सैन स्टोरेज की बात कर रहे हैं। ये तो हो गया मीनिंग, ये तो हो गई मीनिंग इसकी अपने Storage Gateway की। अब यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं प्री रिक्विजिट मीन्स क्या-क्या आपको लगाने पड़ेंगे ऑन प्रीमाइसेस में, कौन-कौन सी सर्विसेज इंप्लीमेंट करनी पड़ेगी ऑन प्रीमाइसेस के केस में और पोर्टल पे क्या-क्या परचेज करना पड़ेगा वो भी हम देख लेते हैं। तो आ, इन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन कराने के लिए दो डिफरेंट मेथड हैं, आप दोनों में से कोई भी एक मेथड सेलेक्ट कर सकते हैं। मीडिएटर के रूप में उसका इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि आपका जो सैन है उसमें से स्पेस आप डिस्ट्रीब्यूट कर सको अपने AWS portal के ऊपर। तो हम यहाँ पे जो सेटअप बनाने वाले हैं बेसिकली वो VMware ESXi host से बनाने वाले हैं। Although you have option to create your on premises setup, mediator setup Hyper-V की हेल्प से भी बना लेते हैं। तो हमें क्या चाहिए, ESXi host चाहिए। आपके पास ESXi 6.0 है, 6.5 है, 7.0 है, कोई सा भी ESXi आप यहाँ पे इन्वायरमेंट में इंस्टॉल कर देंगे, लोकल सिस्टम पे इंस्टॉल कर देंगे, ठीक है। तो ये एक अपने पास मशीन हो गई जिसमें ESXi host install कर रखा है और उसके बाद इनके बीच में कम्युनिकेशन करा देंगे, अपने सैन को कम्युनिकेट करा देंगे किससे, अपना जो ESXi host है उससे जोड़ देंगे as a share storage. Second हम क्या करने वाले हैं, आपके क्लाउड से ना एक छोटी सी फाइल आएगी। अगर आप VMware का सेटअप इस्टेब्लिश कर रहे हैं तो आपको OVA file download करना पड़ेगा और अगर आप Hyper-V का इस्तेमाल कर रहे हैं तो dot V H D X file download करनी पड़ेगी। दोनों का कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है। O V F, O P, O V A, open virtual application, जो एक पैकेज होता है जिसके अंदर कुछ एप्लीकेशन या ऑपरेटिंग सिस्टम हो सकते हैं, उस एप्लीकेशन या ऑपरेटिंग सिस्टम को उठा करके हम अपने ESXi पे एग्जीक्यूट करने वाले हैं और फिर उस पर्टिकुलर मशीन के थ्रू, उस OVA file से बनी हुई मशीन के थ्रू हम दोनों के बीच में कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करेंगे, ठीक है। गाइस प्रैक्टिकल में कुछ भी नहीं है, बट हमारा जो कॉन्सेप्ट है ना वो क्लियर होना चाहिए। अगर हम बात करें पूरी सीरीज की, पूरी पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी, किसी भी टेक्नोलॉजी की, AWS की बात नहीं कर रहे हैं, अगर आप प्लान कर रहे हैं किसी भी टेक्नोलॉजी में मास्टर करने का, मास्टरी करने का, तो डेफिनेटली आपके कॉन्सेप्ट पूरी तरीके से क्लियर होने चाहिए।
Practical step is a separate part, concept clear होना is a separate part, right. जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, जब आपको सारे आइडियाज रहेंगे, आप कंसल्टिंग भी कर सकते हैं, गॉट इट, आप कंसल्ट भी कर सकते हैं, आप सजेशन भी दे सकते हैं, आप उसका रिप्लाई एक अच्छे तरीके से दे सकते हैं, उस क्वेश्चन का रिप्लाई इंटरव्यूअर को अच्छे तरीके से दे सकते हैं, क्योंकि जब आपको कॉन्सेप्ट क्लियर रहता है तो ऑटोमेटिक आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाता है, गॉट इट। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं, फिर उसके बाद हम स्टेप दिखाते हैं कि कैसे आपको इस्टेब्लिश करना है अपना ऑन प्रोमाइसेस और, अ, AWS पोर्टल के बीच में, अ, कम्युनिकेटर, कम्युनिकेशन कैसे इस्टेब्लिश करना है। तो एजेंडा बिल्कुल क्लियर है। ESXi host हमने इसलिए लगाया ताकि ह-, कि, क्योंकि हम यहाँ पे VMware के थ्रू करने वाले हैं। अगर आपको, अ, हाइपर वी पे अच्छा नॉलेज है तो आप हाइपरवाइजर की, अ, VHD फाइल भी डाउनलोड करके इस्टेब्लिश कर सकते हैं। That's it. ESXi में हम ओवा फाइल अपलोड करेंगे, अपलोड करने के बाद एग्जीक्यूट करेंगे, जो वर्चुअल मशीन क्रिएट होगी उसकी IP के जरिए हम दोनों के बीच में कम्युनिकेशन करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिकल अपना। एंड, uh, इसके लिए हमने एक ESXi host install कर रखा है, तो मुझे विंडोज़ मशीन कनेक्ट करनी पड़ेगी क्योंकि उसी पे हमने वर्क स्टेशन में जाकर के इंस्टॉलेशन किया है अपने, अ, ESXi host का। तो थोड़ा सा इंतजार, यहाँ से हम कम्युनिकेट कर लेते हैं, कनेक्ट करा लेते हैं RDP अपने विंडोज़ 10 ऑपरेटिंग सिस्टम का, ठीक है। चलिए यहाँ पे ये वर्क स्टेशन हो गया, और अपने वर्क स्टेशन की अगर हम बात करें तो इस VMware वर्क स्टेशन में हमने ऑलरेडी कुछ सिस्टम्स बना रखे हैं। तो हमें जो वर्क है, हमें जो, अ, टास्क परफॉर्म करना है वो टास्क परफॉर्म करना है ESXi से। तो बाकी की मशीन को हम स्टॉप कर देते हैं, शट डाउन कर देते हैं ताकि हम ESXi host को ऑन करा सकें। चलिए ये अपने पास ESXi host हो गया जिसमें हमने आठ जी बी की रैम और चालीस जी बी की हार्ड डिस्क प्रोवाइड कर रखी है, करेक्ट। तो, अ, एक हार्ड डिस्क इसमें, चलिए ठीक है, यहाँ चालीस जी बी की हार्ड डिस्क है। I am going to add one more hard disk, एक और हार्ड डिस्क यहाँ पे अटैच कर लेते हैं ताकि जब हम ओवा फाइल को एग्जीक्यूट करें तो कोई भी, अ, प्रॉब्लम ना हो स्पेस से रिलेटेड। तो यहाँ पे हम एक 120 गिग की ना एक हार्ड डिस्क और अलोकेट कर लेते हैं, कनेक्ट करा लेते हैं, ठीक है। ESXi host के ऊपर इंटरनेट चले, दैट्स वाई हमने यहाँ पे, अ, नेटवर्क अडाप्टर में ब्रिज कनेक्ट कर रखा है ताकि ब्रिज कनेक्शन हमारे वाईफाई के थ्रू कम्युनिकेट हो सके, कनेक्ट हो सके, और जो भी, अ, इंटरनेट की एक्टिविटी परफॉर्म करना चाहते हैं ESXi के, ESXi पे हम कर सकते हैं। चलिए ये इसको हम ऑन होने देते हैं, थोड़ा सा टाइम लगेगा। मीनवाइल हम यहाँ पे गूगल क्रोम ओपन करा करके ना अपना AWS का पोर्टल ओपन करा लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप AWS पोर्टल ओपन करा लीजिए, A W S dot Amazon dot com, जो भी आपने अकाउंट बना रखा है, जहाँ से हमें स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ से हम गेटवे क्रिएट करने वाले हैं, आप लॉगिन करा लेंगे इस पर।
चलिए ठीक है, यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड जो भी है आपने कॉन्फ़िगर किया था अकाउंट बनाते समय वो आप इस्तेमाल कर लीजिए। क्लियर। तो हम लोग यहाँ पे आ गए हैं अभी अपने ए डब्ल्यू एस के पोर्टल पे। तो एस थ्री ग्लेशियर हमने परफॉर्म किया था, अब आ जाते हैं Storage Gateway पे। Storage Gateway समझने की कोशिश करते हैं कितने तरीके का Storage Gateway होता है, क्योंकि इसके भी टाइप है। अगर हम इसके इन थ्योरेटिकल पार्ट की बात करें या इसके वर्क की या टास्क की बात करें तो यहाँ पे साफ-साफ दिखाई पड़ रहा है service connecting and an on premises software application with cloud based storage, correct. आप अपने ऑन प्रीमाइसेस में जो डेटा सेंटर स्टैब्लिश कर रखे हैं या जो सर्विसेज आप रन कर रहे हैं, इसके जरिए आप दोनों के बीच में कम्युनिकेशन करा सकते हैं। गेट स्टार्टेड, तीन डिफरेंट तरीके का ऑप्शन हमें यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। एक फाइल स्टोरेज फाइल गेटवे है, दूसरा वॉल्यूम गेटवे है, तीसरा टेप गेटवे है। तो फाइल गेटवे का जो बेसिकली कॉन्सेप्ट है, फाइल गेटवे का जो टास्क है, इसके थ्रू आप क्या करते हो, अपने एस थ्री बकेट का कम्युनिकेशन अपने ऑन प्रीमाइसेस में रखे हुए सैन का या डेटा स्टोरेज का, डेटा सेंटर का आप कम्युनिकेट करा सकते हैं। सेकेंड, वॉल्यूम गेटवे की बात करें तो वॉल्यूम गेटवे भी दोनों कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है। फाइल गेटवे का आप बोल सकते हो कि it work just like a NAS, network attach storage. जो, जो वॉल्यूम गेटवे है it work just like a SAN, storage gateway network, storage area network जो है आपका वो वॉल्यूम गेटवे की तरह काम करता है। और टेप जो गेटवे है ये बेसिकली बैकअप के लिए इस्तेमाल किया जाता है कि अगर आपके ऑन प्रीमाइसेस पे कुछ सर्विसेज या सॉफ्टवेयर या आप कुछ फाइलें रखना चाहते हैं तो आप with the help of Amazon Glacier की हेल्प से आप अपने टेप गेटवे का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी हम जो आपको एग्जाम्पल दिखाने वाले हैं, प्रैक्टिकल दिखाने वाले हैं, वो फाइल गेटवे का है। इसका हम प्रॉपर प्रैक्टिकल देखेंगे। अब आप देखिए यहाँ पे जो हमने बात की थी अभी थोड़ी देर पहले कि आपके पास हाइपर वी का भी ऑप्शन दिखाई पड़ेगा और आपका ई एस एक्स आई का भी ऑप्शन दिखाई पड़ेगा। तो ये वो ऑप्शन है, यहाँ से आप इमेज डाउनलोड करोगे, V H D X files में आपके पास आ जाएंगे। सर्वर बारह या सोलह कोई से भी आप हाइपर we पे इसको एग्जीक्यूट कर देंगे। लेकिन हमने यहाँ पे ई एस एक्स आई इंस्टॉल किया है, दैट्स वाई हम यहाँ पे ई एस एक्स आई इमेज को डाउनलोड करेंगे। इमेज की जो साइज़ है वन पॉइंट फाइव गिग की है, लगभग डेढ़ जी बी के आसपास है। वो पूरी तरीके से एक ओ एस है, उस ओ एस को आपको अपने ई एस एक्स आई होस्ट पे डिप्लॉय करना पड़ेगा। तो यहाँ पे डाउनलोडिंग दिखा रहा है, दो से तीन चार मिनट का टाइम लेगा। चलिए मीनवाइल हम क्या करते हैं, अपने ई एस एक्स आई की कंडीशन देख लेते हैं। ई एस एक्स आई की, के, का क्या स्टेटस है, तो लगभग ये रेडी है। ई एस एक्स आई सिक्स पॉइंट फाइव ये हमने इंस्टॉल कर रखा है और साथ ही साथ इसमें दो कोर का सी पी यू लगा है और आठ जी बी की रैम लगी है। ठीक है, जब तक अपने पास ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड होता है हम क्या करते हैं, अपने ई एस एक्स आई होस्ट को कनेक्ट करा लेते हैं, ई एस एक्स आई होस्ट को ज्वाइन करा लेते हैं अपने ब्राउज़र के थ्रू, वेब क्लाइंट के ज़रिए। एक बार इसकी आई पी एड्रेस आ जाए, ठीक है ना। And one of important thing कि आपके सिस्टम पे uh, चलिए, ये अपने पास E S X I host successfully on हो गया है। इसकी जो I P address हमें मिले one ninety two one sixty eight dot zero dot one zero eight. Everything is okay. यहीं पे हम क्या करते हैं ना, अपने ई एस एक्स आई होस्ट को वेब के थ्रू कनेक्ट करा लेते हैं 108, ठीक है। नॉट सिक्योर दिखाई पड़ रहा है, आप एडवांस पे जाइए, प्रोसीड टू अनसेव कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। जो भी यूज़र आईडी पासवर्ड आपने इंस्टॉलेशन के टाइम पे रखा होगा उसी यूज़र आईडी और पासवर्ड के ज़रिए इसको लॉगिन करा लेंगे। चलिए डन। यहाँ पे अपने पास हमने सक्सेसफुली इसको कनेक्ट करा रखा है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा अगर चेक करें तो अपने पास कुछ एग्जिस्टिंग वर्चुअल मशीन्स हैं, तो हम क्या करते हैं एक को डिलीट कर देते हैं, थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा हमें। ओके ठीक है। और हमें हमने जो यहाँ पे डाउनलोड पे लगा रखा है ओवीए फाइल ना, इसी को लाके इस पर एग्जीक्यूट कर देना है। थोड़ा सा नेटवर्क मेंटेन कर लेते हैं क्योंकि हमने इसमें कुछ पोर्ट ग्रुप बनाए थे, तो I think we need to delete it, क्योंकि आपके जो जो वीएम बनेगी, जो ओवीए फाइल से वीएम बनेगी, उसमें भी इंटरनेट का चलना ज़रूरी है, तभी आपको आईपी एड्रेस मिलेगी। अच्छा ठीक है, यहाँ पे एचआर है, सेल्स है, इन सबको डिलीट करना पड़ेगा। ठीक है, विंडोज़ 10 मशीन इसमें रन कर रही है, दैट्स वाई कोई इशू नहीं, हम इसको रिप्लेस कर देते हैं इसकी नेटवर्किंग। ठीक है, डिफ़ॉल्ट नेटवर्क पे आ जाते हैं ताकि इंटरनेट चलने में कोई प्रॉब्लम ना हो। इसमें रिमूव कर दिया हमने, डन, एवरीथिंग इज ओके। यहाँ पे सब कुछ ओके हो गया है। अब आपको क्या करना है, ओवीए फाइल भी हमारी सक्सेसफुली डाउनलोड हो गई है, राइट। तो अब देखो यहाँ पे वर्चुअल मशीन पे जाएं या स्टोरेज पे जाएं, तो हमने अभी रिसेंटली एक हार्ड डिस्क जोड़ी थी एक सौ बीस जी बी की, उसको आप यहाँ पे कनेक्ट करा लीजिए ताकि आपको स्पेस मिल जाए। वन ट्वेंटी जी की स्पेस हार्ड डिस्क मिल रही है, तो ये लोकल स्टोरेज ही है, ठीक है। नाम दे देते हैं यहाँ पे लोकल स्टोरेज 2 हो गया, इसको क्रिएट कर लेते हैं। पूरा स्पेस चाहिए क्योंकि हम ओवा फाइल जो अपलोड करेंगे ना, इसमें जो ओवीए फाइल हम अपलोड करेंगे उसकी लोकेशन यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। चलिए अब आपको क्या करना है, वर्चुअल मशीन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। वर्चुअल मशीन पे आप राइट भी क्लिक कर दोगे तब भी ऑप्शन आ जाएगा क्रिएट एंड रजिस्टर वीएम का। सिंपल सा ऑप्शन सेकंड का सेलेक्ट कर लेना है आपको, deploy and virtual machine OVF और ओवीए फाइल, ठीक है। तो हमने जो डाउनलोड किया है ओवा फाइल है, तो यहाँ पे ओवीए और ओवीएफ दोनों का ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है। चलिए ए डब्ल्यू एस वी एम का नाम दे देते हैं, यहाँ पे A W S storage gateway पूरा नाम दे देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने दे दिया storage gateway. Drag and drop करिए या यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, जाहिर सी बात है डाउनलोड में गया होगा। ये आपका नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर, सेलेक्ट करिए आप इसको अपने ओवा फाइल को।
ओपन करा दीजिए, नेक्स्ट कराएंगे। कहाँ पे रखना है, 120 गिग की हार्ड डिस्क में रखना है। ये ध्यान रखना है कि आपको स्पेस थोड़ा सा अच्छा देना है, ठीक ठाक देना है। नेट पे है, चलिए ठीक है, थिन प्रोविजन इस्तेमाल कर रहे हैं। थिन और थिक का कॉन्सेप्ट आप वीएमवेयर की सीरीज में आप एक बार जाके चेक कर सकते हो। And now finish. Deployment in progress, थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि one G one point five gig की मशीन टोटल हार्ड डिस्क है, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। So what I am going to do, वैसे तो जल्दी हो जाना चाहिए, पाँच परसेंट हो गया है। लेट्स सी, तो थोड़ी देर के लिए हम वीडियो पास कर सकते हैं uh, और उसके बाद ये जैसे ही हंड्रेड परसेंट हो जाता है हम फिर से प्रोसीड कर लेंगे। डोंट वरी, कोई भी स्टेप स्किप नहीं होगा। तो थोड़ी देर के लिए हम पास कर देते हैं, just only for one और टू मिनट। ठीक है, अपने पास ई एस एक्स आई होस्ट लगभग इंस्टॉल हो गया, ये 99% नाउ कंप्लीटेड। ठीक है, ये सक्सेसफुली आपने क्रिएट कर लिया अपने virtual machine with the help of our OVA file, OVA file. तो थोड़ी सी सेटिंग करनी पड़ेगी इस वीएम में जो अभी आपने क्रिएट किए है ओवा फाइल के थ्रू, uh, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जो इसकी सेटिंग रहती है, जो uh, अगर हम इसमें एडिट सेटिंग में जाएं तो बाय डिफ़ॉल्ट ये 16 गीग की रैम लेकर कंटेन कर रखा है, राइट। और आपको करना है इसमें दो कोर सीपीयू, और अगर हम रैम की बात करें तो एटलीस्ट अपने पास जो रैम की साइज़ होनी चाहिए एट गीग हमारे ई एस एक्स आई की है, तो हम इसको पाँच जी बी का स्पेस दे दे रहे हैं, राइट। फाइव गीग का हमने स्पेस प्रोवाइड कर दिया। और हार्ड डिस्क की बात करें तो एटी गीग हार्ड डिस्क इसमें ओ एस का है, लेकिन हम इसमें ना एक और हार्ड डिस्क अटैच करते हैं। उस हार्ड डिस्क को हम हाईलाइट करने वाले हैं कहाँ पे, पोर्टल के ऊपर, ए डब्ल्यू एस पोर्टल के ऊपर। तो ऐड हार्ड डिस्क में आप जाइए, न्यू हार्ड डिस्क क्रिएट करिए, और न्यू हार्ड डिस्क में जो हम साइज देने वाले हैं आप कुछ भी डिसाइड कर लीजिए। लाइक हम यहाँ पे पच्चीस जी बी का एक नई हार्ड डिस्क हमने पच्चीस जी बी की यहाँ पे अटैच कर ली। यहाँ पे पैरा वर्चुअल आपको रहने देना है, सेव कर लीजिए सिंपल सा, और now turn on your virtual machine. तो ये जो ओवा फाइल आपने डाउनलोड कर रखी है, ये एक तरीके की वीएम है, एक तरीके की वर्चुअल मशीन है जो ए डब्ल्यू एस पोर्टल पे अवेलेबल रहती है। इसको आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद ऑन प्रीमाइसेस पे ई एस एक्स आई होस्ट के ऊपर इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद टर्न ऑन करना है, और यही वो मशीन है जो गेटवे की तरह काम करेगी। गेटवे इन द सेंस कि यही वो मशीन है जो दोनों के बीच में कम्युनिकेट करेगी अपने ऑन प्रीमाइसेस से लेकर के क्लाउड के बीच में। वर्चुअल मशीन ऑन होने के बाद, ओवा फाइल ऑन होने के बाद आपको एक लॉगिन पेज आ जाएगा, क्योंकि अभी हमें यहाँ पे कोई भी वर्चुअल, कोई भी आईपी एड्रेस दिखाई नहीं पड़ रही है। तो आपको क्या कर देना है, सिस्टम को करा लेना है लॉगिन। लॉगिन कराने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एडमिन एज ए यूजर इस्तेमाल करना है, ठीक है ना, एडमिन एज ए यूजर इस्तेमाल करना है, और पासवर्ड में सिंपल पासवर्ड, राइट।
P A S S W O R D, ठीक है। पासवर्ड की स्पेलिंग, पासवर्ड आप टाइप कर देंगे तो आप इस लॉगिन पेज पे आ जाएंगे। और यहाँ पे अगर हम लॉगिन पेज की बात करें तो एक आईपी एड्रेस हमें दिखने लगी है one ninety two one sixty eight dot zero dot one twenty four. तो ये जो सीरीज है आईपी की वो हमारे वाईफाई रूटर से डायरेक्टली एक्सेस कर लिया है। इसका मतलब आपका जो ये गेटवे मशीन है ना वो सक्सेसफुली, अम, इंटरनेट से कम्युनिकेट कर रहा है, राइट। तो यहाँ तक का टास्क कितना है, ऑन प्रीमाइसेस का टास्क बस यहाँ तक। और अब हम क्या करेंगे, अब हम जाएंगे अपने Storage Gateway पे। तो हमने सेलेक्ट किया था कौन सा, फाइल गेटवे। नेक्स्ट करिए और आपने सेलेक्ट किया किसको, वीएमवेयर का, तो आप नेक्स्ट कर दीजिए यहाँ पे, ठीक है। End point type, do you want to execute to world wide, इसको आप वर्ल्ड वाइड एक्सेस करना चाहते हैं तो पब्लिक आप एक्सेस कर लेंगे। अगर आप पर्सनली इसको क्रिएट करना चाहते हैं वीपीसी के थ्रू अपने, अ, इन्वायरमेंट में जो नेटवर्क के अंदर सिस्टम आएंगे उनको कम्युनिकेट कराना है तो वीपीसी, और ये publicly access but, uh, selected people, selected network आप बोल सकते हो, तो आप सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे हैं तो जाहिर सी बात हम प्रोसीड करेंगे पब्लिकली। और ये जो आईपी एड्रेस का स्पेस दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे हम आप आईपी देंगे कौन सी, जो आपके ई एस एक्स आई होस्ट के, अ, अंदर वीएम बनी है उसकी आईपी एड्रेस। देखो यहाँ पे एक zero dot, अ, वन टू फोर इसको आपने मेंशन किया यहाँ पे, कनेक्ट टू गेटवे। थोड़ा सा इंतजार करते हैं क्योंकि ये सबसे टफ स्टेप है। यहाँ पे अगर कोई एरर नहीं आया तो एवरीथिंग इज ओके। बाकी, अ, सेकंड जो, अ, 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 इम्पोर्टेंट पार्ट है वो है हमारी हार्ड डिस्क का हाईलाइट होना। जो उस वर्चुअल मशीन में, जो उस ओवा फाइल में आपने हार्ड डिस्क अटैच कर रखी है उस हार्ड डिस्क का हाईलाइट होना ज़रूरी है क्योंकि उसी के थ्रू हम एस थ्री बकेट में मैपिंग करेंगे। सब कुछ सही है यहाँ तक। हम एक बार नाम दे देते हैं यहाँ पे ट्रेनिंग, अ, गेटवे दे देते हैं, ठीक है, कोई सा भी नाम दे दीजिए, ट्रेनिंग गेटवे हमारा ये जो है, और यहाँ पे क्लिक एक्टिव गेटवे। तो जो ये प्रिपेयर लोकल डिस्क की बात कर रहा है ना, जो प्रिपेयर लोकल डिस्क का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको याद होगा हमने एक 25 जीबी की हार्ड डिस्क अटैच कर रखी है। 80 जीबी हार्ड डिस्क जो हमारा ओवा फाइल इंस्टॉल हुआ है उसके लिए है, और 25 गिग जो हार्ड डिस्क है वो बेसिकली किसके लिए है, वो 25 गिग हार्ड डिस्क जो हमारी वो हमने शेयर कर रखा है, वो आप एज ए ट्रीट करो कि, आ, वो सैन से आ रही है और सैन से ओवा फाइल में, ओवा फाइल से हम इसको एग्जीक्यूट कर रहे हैं ए डब्ल्यू एस के पोर्टल पे। तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है यहाँ पे क्योंकि दोनों के बीच में कम्युनिकेट होगा, कम्युनिकेशन होगा। इसमें आपका जो इंटरनेट का कनेक्शन है वो एक, इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो थोड़ी सी तो लेटेंसी आएगी ही क्योंकि ये होम नेटवर्क है अपना, अ, ब्रॉड, ब्रॉडबैंड है, तो मे बी थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो जैसे ही यहाँ पे ट्वेंटी फाइव गिग की हार्ड डिस्क यहाँ पे हाईलाइट होती है, हम इसको कॉन्फ़िगर करना स्टार्ट कर देंगे, राइट। तो ठीक है, प्रोसीड करने देते हैं, हम आपको एक बार और क्लियर करा देते हैं जिस किस कौन सी हार्ड डिस्क की बात कर रहे हैं। तो ये अपने पास ई एस एक्स आई, इसकी एक्शन में जाकर के हम आपको दिखाते हैं कितनी हार्ड डिस्क अटैच है और हम कौन से हार्ड डिस्क के बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, थोड़ा सा स्लो है बट ठीक है, Go to the edit setting और यहाँ पे हमें देखना है कि कौन सी हार्ड डिस्क हमारी हाईलाइट होने वाली है क्लाउड पे। ठीक है, यहाँ पे 80 गिग जो है ओएस की है और ये 25 जीबी है जो हम इसको शेयर करना चाहते हैं क्लाउड के साथ। तो ये 25 जीबी हमें वहाँ पे दिखनी चाहिए। तो इंतजार कर लेते हैं थोड़ा सा। VM network everything is okay, यहाँ तो कोई तकलीफ है नहीं, कोई प्रॉब्लम है नहीं। तो ये अपने पास यहाँ पे 25 जीबी की हार्ड डिस्क दिखनी चाहिए। तो थोड़ा सा इंतजार कर लेते हैं, तब तक के लिए हम वीडियो को पास कर देते हैं, क्योंकि कभी-कभी 3 से 4 मिनट या 5 मिनट भी लग सकता है। तो, अ, थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, पेशेंस रखना पड़ेगा हमें। चलिए फाइनली जो हमने 25 जीबी की हार्ड डिस्क अटैच की थी अपने ओवर फाइल में, अब वो हार्ड डिस्क सक्सेसफुली यहाँ पे हाईलाइट हो गई। ये ट्रेनिंग गेटवे जो हमने नाम डिसाइड किया था। कंडीशन स्टेटस की बात करें, रनिंग है, अलार्म हमने इसमें नहीं कॉन्फ़िगर किया है। ये अपने पास आईपी एड्रेस जो ओवर फाइल हमने ई एस एक्स आई में क्रिएट कर, कर रखी थी, ये 124 इसकी आईपी एड्रेस जो कि सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुकी है अपने ए डब्ल्यू एस पोर्टल पे। अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ना तो एडिट लोकल डिस्क पे, तो वो 25 जीबी हमारे यहाँ पे हाईलाइटेड हो रही है, राइट। तो हमें क्या करना है, इस 25 जीबी को क्रिएट कर लेना है, इस 25 जीबी को सेव कर लेना है। सेव करने के बाद इसको हम क्रिएट करेंगे और अपने एस थ्री बकेट से इसको ज्वाइन करा देंगे, राइट। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या फॉलो करना है, क्रिएट फाइल शेयर, क्योंकि हमने पहला ऑप्शन सेलेक्ट किया था। वॉल्यूम नहीं करेंगे क्योंकि वॉल्यूम का गेटवे हमने ओवर फाइल में नहीं अपलोड किया है, इस वजह से आपको क्रिएट करना पड़ेगा फाइल शेयर और यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा एस थ्री बकेट को, राइट। तो फटाफट हम एक कोई भी एस थ्री बकेट इसमें ओपन, ओपन करा लेते हैं। ओके, वेट वेट वेट, ठीक है। तो एक एस थ्री बकेट इसमें से ओपन करा लेते हैं और एस थ्री बकेट का नाम यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देना है हमें। So I have already created multiple S three bucket. तो सिंपल सा क्या करना है हमें, एक एस थ्री बकेट क्रिएट करनी है। क्लास 1988 सेम नाम दे देते हैं। क्लास 1988 को हमने कॉपी किया यहाँ से, ठीक है, और अपने Storage Gateway में गए, Storage Gateway ओपन करा लेते हैं, ठीक है, रनिंग है। सेलेक्ट करिए Storage Gateway को, क्रिएट फाइल पे जाइए आप, एस थ्री बकेट जो एग्जिस्टिंग है उसको आप सेलेक्ट करके यहाँ पे पेस्ट करा दीजिए। Control V, class 1988, everything is okay, no need to make any changes. और यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन है इस फाइल को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, इस बकेट को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। एक एन एफ एस शेयरिंग है, एक एस एम बी शेयरिंग है, दोनों ऑप्शन है अपने पास, कोई सा भी ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो हम इसको एन एफ एस शेयरिंग कर रहे हैं, राइट। नेक्स्ट करेंगे, Everything is okay. Standard जो स्टोरेज टाइप है स्टैंडर्ड है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं, बट हम यहाँ पे स्टैंडर्ड ही प्रोसीड करने वाले हैं। And click next and finally need to click create. Successfully हमने अपना फाइल शेयर क्रिएट कर लिया है। अगर आप इस फाइल शेयर पे क्लिक करोगे तो ये आपको इन्फॉर्मेशन देगा कि आपको माउंट कैसे कराना है, राइट। तो आप देखिए यहाँ पे लिनक्स के लिए है, विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए है, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए है। ये तीनों इन्फॉर्मेशन अपने पास आ गई। आप इनका इस्तेमाल करके, इस यूआरएल का इस्तेमाल करके आप क्या करोगे, directly according to your operating system, जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम आपके पास है, status available, types of sharing, NFS और यहाँ पे टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम आपको सेलेक्ट करना है, इनको कॉपी करना है, इस पाथ को कॉपी करना है, ड्राइव लेटर डिसाइड करना है और ड्राइव लेटर डिसाइड करने के बाद इसको पेस्ट कर देना है, कमांड को एग्जीक्यूट कर देना है कंप्यूटर पे और सक्सेसफुली आपका जो एस थ्री बकेट है वो उससे आप जुड़ जाएंगे। Got it? तो गाइज ये अपने पास पूरा प्रोसेस प्रोसीजर हुआ फाइल शेयर को क्रिएट करने का, गेटवे को क्रिएट करने का। उम्मीद है कि सारे स्टेप क्लियर होंगे। अगर कोई फिर उसके बाद भी अगर कोई क्वेश्चन या डाउट लगता है तो आप कमेंट करिए, हम डेफिनेटली कोशिश करेंगे आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। और गाइस प्रैक्टिकल आप जरूर परफॉर्म करिए, इस वीडियो को देख करके जो स्टेप है उस स्टेप फॉलो करिए और प्रैक्टिकल परफॉर्म करिए ताकि आपका जो हैंड्स ऑन है वो प्रॉपर तरीके से साथ में चलता रहे। तो आज के लिए अभी के लिए इतना रखते हैं, कल मिलते हैं अगली वीडियो पे और डिस्कस करते हैं कुछ और टॉपिक पे। चलिए टेक केयर, बाय बाय।